हे दोस्तों आपका स्वाकत है आस्वियम के एक और फ्रेश एपिसोड में तो आप सभी ने मुझे कमेंट्स के अंदर कुछ क्वेशन पूचे हैं ये सभी क्वेशन के मैं आपको आंसर देने वालो तो ये सब के बारे में जानने के लिए वीडियो देखते रहे हैं तो आसका ओडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों हमारी न्यूज चनल इंफिनिट ग्यान के ओपर मैंने एक न्यूज वीडियो अपलोड किया हैं जिसके अंदर मैंने आपको डीटेल में बताया कि किस तरह से आप वर्डप्रेस वेबसाट के अंदर टेबल एड कर सकते हो इसके अंदर मैंने जिन्ते भी जो पोसिबल वे हैं वो सभी वेश के बार में बताया कि किस तरह से आप वर्डप्रेस की पोस्ट और पेजिस के अंदर ब्यूटिफूल एंड रिस्पॉनसिव टेबल एड कर सकते हो तो अगर आपको इसके बार में सीखना है तो ये वीडि इसके अंदर अपरोवर मिलता है या नहीं तो इसका आंसर है यस आपको इसके अंदर एडिसंस का अपरोवर मिलता है मतलब कि free domain के अंदर आपको add sense का अब रूल मिलता है अब देखिए जो answer है वो मैं नहीं बता रहा है वो मैंने काफी research किया है ये answer जो Google के product expert होते है वो बताते है कि अगर आपके blog के अंदर high quality content है और आपने unique content लिखा तो 101% आपको add sense का अब रूल मिलेगा लेकिन आपको पता है कि ये domain बिल्कुल free है तो 95% blogger क्या करते हैं कि domain तो बिल्कुल free मिल रहा है तो simply domain को बिल्कुल free में register करके किसी भी free hosting के अंदर host करके इसके अंदर जो ultra full अ content करते हैं या तो कहीं से copy करते हैं और इसके बाद add sense के लिए apply करते हैं तो इसको add sense का अप रूल नहीं मिलता हैं येसे भी example हैं जिसके अंदर अगर वो dot tk domain यूज करते हैं तो इसको add sense का अप रूल मिलता हैं कहने का मतलब यह कि अगर आपके blog के अंदर high quality content हैं और आपने dot tk या तो dot cf domain यूज किया हैं तो आपको 101% add sense का अप रूल मिलेगा इसके बाद कुछन है तो सिप P की तरफ से और इसके सर्जी how to remove add sense aid limit प्लीज रिपले तो ऐसे कापे सार वक्वेशन बार बार मुझे आते रहते हैं अब देखिए google add sense की जो aid limit हैं इसका किसी भी परकर का solution नहीं हैं इसका एकी solution है कि आप अपने blog के अंदर content को improve केजें और इसके बाद अगर आपके blog के अंदर 90% से ज़्यादा social media से traffic आता है तो इसको आप कम करने की कोशिश केजें वैसे मैं 2016 यानकि 2016 से blogging करता हूँ आज मेरे पांस active मेरे family member के नाम से और मेरे नाम से total aid अकाउन है मुझे कभी एड लिमिट नहीं आया है इसका रिजन यह है कि मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि जो mix traffic आया जाने कि organic plus social media तो आपके जो एडसेंस अकाउन के अंदर कभी एड लिमिट नहीं आएगा इसके बाद मैंने कुछ blogger के पांस से सुना है क्योंकि मुझे तो कभी एड लिमिट नहीं है बोलोग यह बताता है कि अगर एडसेंस के अंदर एड लिमिट आती है तो सिंप्ल आप कुछें करना है कि आपके content के अंदर तो improvement करना है साथ हो साथ आपके blog के अंदर आपको auto add enable करोगे तो दो तिन दिन के बाद आपका जो एड लिमिट है वो मेरी खाल से रिमू हो सकते है तो यह सभी परकार के वेस को आप ट्राय कर लिजे आपका एडसेंस का एड लिमिट रिमू हो चाएगा इसके बाद कुछन है मनविंदरा सिंग की तरफ से और यह पुछरे कि मेरे blog post हिंदी में होते हैं तो क्या यह हिंदी support करता है तो यह question है tool tip के ऊपर म मालेजें आप क्या blog हिंदी में हैं तो आप इसके अंदर हिंदी में भी tool tip बना सकते हैं और आपने जिन्नी भी जो word हिंदी में एड किया है इसके मुताबिक आपके blog के अंदर एक glossary page create होगा और इसके अंदर आपके जिन्नी भी जो हिंदी word हैं इसके list automatically create हो जाएगी इसके बात के सेना टेकनिकल चावन की तरफ से उड़ी पुछले की seven percent interest month का है या yearly तो देखिए ये मैंने जो idfc bank का जो मुझे welcome kit receive हुआ था इसका मैंने post डाला था community tab के अंदर तो इसका question है तो मैंने idfc first bank के अंदर recently account open किया है तो मैंने सब कुछ इसके बारे में चेक किया है त जो idfc bank के अंदर जो आपको seven percent interest rate मिलता है आपके जो saving के अंदर तो आपके account के अगर वन लाक रूपी आप maintain करता है तो आपको quarterly quarterly मतलब कि आपको every three month आपके account के अंदर इसका जो interest है वो credit होगा इसके बात कुछने SC news के चरब से और मुझे है कि भाय प्लिस वीडियो बनाव news पे अपरोल के से लिए प्लिस प्लिस वीडियो बनाव for detail तो अब देखिए इसके अपर मैंने वीडियो नहीं बना था क्योंकि YouTube के अंदर कापी सारे वीडियो अविडियो अविलेबल है और Google news के लिए apply करना का process सेम है simple आपको आपके blog के बारे में data लेट करनी है और आप आपको simple दो तिन दिन वेट करना है इसके बाद Google की तरफ से response मिलता है इसे ही मैंने जो Google news के लिए apply कर दिया है तो मुझे दो तिन दिन के बाद reply कि आपका website अपरोल हो चोगा है तो अगर आपके साथ के अंदर content अच्छा होगा तो definitely आपको अपरोल मिल जाएगा simple आप जो Google का publisher center है वहाँ जागे apply कर दिजे यह तो YouTube के अंदर search कीजे आपको काफी सारे वीडियो से मिल जाएगा Google news के लिए apply करने के लिए अगर आपके ब्लोग के अंदर content अच्छा होगा तो definitely आपको अपरोल मिल जाएगा इसके बाद कुशन है टेक बोई परबात की तरफ से और इ Google Adsense की policy के अंदर ऐसा है कि मालने के आपका एक Google Adsense account है इसके अंदर आपने आपका खुद का bank account लिंक करके रखा है तो आपके bank account के अंदर payment आने की date आगी हो आपका account जो कुछ problem आ गया या तो आपका account जो temporary close हो गया आपके account के अंदर payche से नहीं आ सकते है तो इस case में आप immediately क किसी और का account यूज़ कर सकते हों वो भी only one time आपका payment दूसरे account के अंदर आएगा इसको बाद में आपके account के प्रोब्लम में इसको solve करके आपका account फिर से आपको link करना होगा मालेजिए आपके एड़से account के अंदर आपने एक account link किया और same account आप दूसरे access account के अंदर link करना के क account के अंदर मेंज होगा तो आपके दोनों account disable होने की possibility बहुत ज्यादा हो जाते हैं तो आपको ऐसा कभी नहीं करना है मैंने आपको स्टार्टिक में बता इस तरह से आपको दूसरे का account एक बार यूज़ कर सकतो हैं तो ही आप इसका यूज़ कर सकतो हैं तो बस दोस्तों